हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार success knowledge youtube channel पर। दोस्तों आज मैं आपका कुछ टेस्ट लेने वाला हूं कि आप कितने 10 मार्क के जो आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं उस पर आप कितने मार्क स्टोर कर पाएंगे। मैं यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आया हूँ, 10 प्रश्न, और 10 प्रश्न आपको मैं बताऊंगा, जिसमें से अगर आप 7 का जवाब ले दे देते हैं तो मुझे तो फिर आप बोर्ड एग्जाम पर अपने परीक्षा पर कम से कम 9 नंबर का क्लियर करके आएंगे 10 नंबर में से बहुविकल्पी में। और आपको पता होना चाहिए कि जो बहुविकल्पी एग्जाम में जो बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं उनके पूरे के पूरे टोटल ठोस मार्क मिलते हैं, क्योंकि वहां पर आपको ऑप्शन टिक करना होता है। जैसे आप ऑप्शन टिक कर देते हैं उसी ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको मार्क मिल जाते हैं। तो मैं सबसे पहले बात बता दूं, प्रत्येक जो क्वेश्चन है वह 10 अंक का होगा। इस पर कितने अंक का होगा दोस्तों? 10 अंक का प्रत्येक क्वेश्चन होगा। और इस पर मैं एक जो क्वेश्चन होगा ना, एक लास्ट में एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के रूप में भी दूंगा। किसके रूप में? होमवर्क के रूप में दूंगा। बड़ा ही बेहतर, मोस्ट इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन होगा जो कि मैं आपको होमवर्क के रूप में दूंगा। उस क्वेश्चन को देखना भी बिल्कुल मत भूलिएगा और लास्ट तक वीडियो को देखिएगा। सबसे पहली बात मैं एक आपको सूचना देना चाहता हूं कि अगर अभी तक आप कोई टाइम टेबल नहीं बनाए हैं और अपने टाइम को बहुत अच्छे से गंवा रहे हैं, मोबाइल में लगे रहते हैं, तो क्या-क्या आपको नहीं करना चाहिए, कितने कितना टाइम टेबल बनाना चाहिए और कितने टाइम तक कितने घंटे पढ़ना चाहिए, अगर सारी बातें को आप एक पर्टिकुलर वीडियो चाहते हो तो इस वीडियो के अंत में आपको वीडियो मिल जाएगा। उसमें लिखा होगा टॉपर कैसे बने। उस वीडियो को यदि आप देख लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि मुझे कितनी बजे से लेकर के, मतलब मेरा ये है कि कितने बजे से लेकर के कितने बजे तक आपको पढ़ना है, कितने बजे से लेकर के कितने बजे तक आपको सोना है, कितने बजे से लेकर के कितने बजे तक आपको स्कूल जाना है, स्कूल जाना है कि नहीं जाना, ऑफलाइन कोचिंग करना है कि नहीं करना, कित अगर जाना है तो कितनी टाइम जाना है। अगर आपने मान लीजिए आपको पास 4 कोचिंग लगी हुई हैं तो उन चारों कोचिंगों का टाइम कैसे मैनेज करेंगे कि 3 घंटे आपको फिजिक्स पढ़ने को मिल जाए और 3 घंटे आपको मैथ पढ़ने को मिल जाए और इसके बाद 3 घंटे आपको Chemistry पढ़ने को मिल जाए अगर आप इंटर में हैं, और 3 घंटे आपको, 2 घंटे कम से कम आपको इंग्लिश पढ़ने को मिल जाए और एक डेढ़ घंटे हिंदी पढ़ने को मिल जाए। क्योंकि दोस्तों जो मार्क है ना वो 100 मार्क का मान लीजिए हिंदी को भी आना है और 100 मार्क का इंग्लिश को भी आना है, तो आप क्या करते हैं, आप 100 मार्क के इन दो, 200 मार्क मतलब इंग्लिश और हिंदी पर ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, आप लगे रहते हैं ओनली फॉर फिजिक्स में, Chemistry में, मैथ में, इंग्लिश मैथ में और फिजिक्स Chemistry मैथ, इन 3 सब्जेक्टों में। तो आपको किस प्रकार से कैसे कैसे टाइम का मैनेजमेंट बनाना है और कैसे कैसे आपको चलना है, सारा कुछ उस वीडियो पे डिटेल दिया गया है। तो उस वीडियो को एक भी देखना मत भूलिएगा। आप पहले भी उस वीडियो को देख सकते हैं, आई बटन पर लिंक मिल गया है, वहां से आप जाके देख लीजिए। और इसके बाद आपको प्रॉपर नोट्स अभी से बनाना है। मान लीजिए अगर आप अभी से 85% लाना चाहते हैं तो इसका तरीका यही है दोस्तों कि आपको जैसे मान लीजिए फिजिक्स में लाना चाहते हैं तो फिजिक्स पर आपको पता होना चाहिए कि इम्पोर्टेंट टॉपिक क्या है।
चैप्टर को पढ़िए और उस चैप्टर से इम्पोर्टेंट टॉपिक को छांटिए। किसको? इम्पोर्टेंट टॉपिक को, कि हमें इम्पोर्टेंट टॉपिक हमारा कौन सा है और हमें इस पर इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की एक नोट्स तैयार करिए। ऐसी नोट्स बनाइए आप, ऐसा एक रजिस्टर खरीद लीजिए, उस रजिस्टर पर आपको नोट्स के तरीके से उस पर लिखना है और ऐसे ऐसे प्रश्न छांट कर लिखना है जो आपके बोर्ड एग्जाम पर आते हैं। पर तो पहले ये बात हो गई। अब एक बात आपकी और है, अगर आपको पढ़ते समय नींद बहुत आती है तो इससे बचने के मेरे पास कई उपाय हैं जिन्हें मैं खुद फॉलो करता हूं और मैं खुद टाइम से उठ जाता हूं। तो अगर आप भी उन इस बात से ग्रसित हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, तो मैं आपको भी ऐसा वीडियो बनाकर प्रोवाइड कर सकूँ कि आप यदि उन सभी बातों को फॉलो कर लेते हैं तो आपको नींद आना बिल्कुल भी बच जाएगी। आप नींद से बच जाएंगे और नींद नहीं आएगी और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करेंगे और आपके 80 और 85 और 90 मार्क क्रॉस करके जाएंगे। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों हिंदी के बारे में, जिसके लिए पर्टिकुलर ये वीडियो बनाया गया है। तो दोस्तों हिंदी पर सबसे पहले हम डिस्कशन करेंगे। तो मैं सबसे पहले बता दूं, प्रत्येक क्वेश्चन जो है आपका वह 10 अंक का होगा और एक एक क्वेश्चन में से आपको कम से कम 7 अंक के जवाब देने होंगे। तो दोस्तों सबसे जो पहला क्वेश्चन है, मैं आपको 10 सेकेंड का टाइम दूंगा इस क्वेश्चन के बाद, लेकिन अभी नहीं दे पाया इस क्वेश्चन पर, लेकिन इस क्वेश्चन के बाद आपको टाइम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह क्या है कि किस कवि, किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है, मतलब कौन सा ऐसा कवि है जिसको कवियों का कवि बोला जाता है। तो इसका कमेंट करके जल्दी से आंसर बता दीजिए दोस्तों, कौन सा ऐसा कवि है जिसे कवियों का कवि कहा जाता है। तो इसका तो मैंने आंसर ऊपर ही लिख दिया है, तो इसका आंसर है राम शेर बहादुर सिंह। कौन? राम शेर बहादुर सिंह जो हैं, इनको कवियों का कवि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं पहले ही बता देता हूँ आपको कि ये आपके, अगर आप class 12th में हैं तो आपके लिए most important क्वेश्चन है। अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन most important है। इसमें लिखा गया है कारक के कितने भेद होते हैं। तो इसका आंसर तो आप देख ही चुके हैं, मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ, 8 होते हैं, लेकिन अब आपको आंसर देना है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, इसमें लिखा गया है भूषण, भूषण जो थे आपके वो किस काल के कवि थे? रीति काल के थे कि श्रृंगार काल, श्रृंगार काल किस काल के थे, मतलब आपके आपको बताना है वो काल कौन सा जिसमें आप भूषण जी आपके कौन थे कभी। तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए क्या आपको, और मुझे लास्ट में ये जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आप कितने क्वेश्चनों का जवाब अपनी तरफ से दे पाए, 5, 6, 7, 8, कितने क्वेश्चन का जवाब दे पाए, और जो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन दिया गया है उसका जवाब आपको आता है या नहीं आता। तो भूषण जो थे वह रीति काल के कवि थे। किस काल के थे दोस्तों? रीति काल के कवि थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऐसे कौन से कवि थे, ऐसे कौन से कवि थे जो आदिकाल में पहेलियां लिखते थे? अब आपको जल्दी से कमेंट करके बताना है और सोचना है और अपने माइंड को कंसंट्रेट करना है। सबसे ब-, ब-, बड़ी बात यह होती है दोस्तों कि किस टाइम पर आपको लर्निंग सब्जेक्ट पढ़ना है और किस टाइम पर आपको ऐसा सब्जेक्ट पढ़ना है जो कि आपको मैथ जैसा सब्जेक्ट हो, जैसे कि लिखने वाला सब्जेक्ट, ऐसा सब्जेक्ट किस टाइम पढ़ना है और ऐसे सब्जेक्ट किस टाइम पढ़ना है, तो इसके लिए भी उसी वीडियो में बात करूंगा। तो इन स्क्रीन पर आपको वीडियो मिल जाएगी, उस वीडियो को देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो आदिकाल के जो आदिकाल में जो पहेलियाँ लिखते थे वह थे खुसरो। कौन थे? खुसरो थे दोस्तों। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, उत्साह किस रस का स्थायी भाव है? उत्साह जो है दोस्तों वह किस रस का स्थायी भाव है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे आप ट्वेल्थ में हो चाहे चाहे टेंथ में हो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम पर आ सकता है, इसलिए बहुत गौर से देखिएगा। ये ये वीर रस, वीर रस को हम क्या कहते हैं? उत्साह रस। क्या कहते हैं? उत्साह रस। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कुछ इस प्रकार है, कामायनी किसकी रचना है? कामायनी किसकी रचना है? तो दोस्तों ये जो रचना है वह जयशंकर प्रसाद की है और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है। किसकी है दोस्तों? कामायनी जो रचना है वह जयशंकर प्रसाद की है। आपको एक बार नहीं कई बार दोहराना है इसको कि कामायनी किसकी रचना है, कामायनी किसकी रचना है। अब इसके बाद यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास ट्वेल्थ के लिए, रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन ट्वेल्थ और टेंथ के लिए महा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रानी केतकी के कहानी के लेखक हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं, रानी केतकी के कहानी के जो लेखक हैं वह अल्लाह खां। कौन है? अल्लाह खां, इंसा अल्लाह खां, जिसको आप पूरा नाम जानते होंगे इनका, इंसा अल्लाह खां। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासिकोपाख्यान, नासिकोपाख्यान किसकी रचना है? तो दोस्तों जो जो नासिकोपाख्यान है यह रचना किसकी है? इस ये है सदल मिश्र की। किसकी रचना है दोस्तों? सदल मिश्र की। इसके बाद दोस्तों मैं बता देता हूँ, ये इसके बाद मैं इन बताऊंगा कि इन सभी रचनाओं में से कौन सी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है हमारा सुख सागर। सुख सागर किसकी रचना है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, सुख सागर मुंशी सदा सुखलाल। किसकी है? मुंशी सदा सुखलाल जी की ये रचना है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रामचरित मानस किस भाषा में है? तो ये दोस्तों मैंने आपके लिए होमवर्क पर लिखा है, देख सकते हैं यहाँ पर इसका आंसर नहीं लिखा गया। ये मैंने अब पहले आपसे बोला था कि आपको एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिया जाएगा, तो वही क्वेश्चन ये है। इस क्वेश्चन को आप कमेंट करके बताइए क्या इसका आंसर आपको पता है अथवा नहीं पता। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रेम सागर। प्रेम सागर के रचनाकार हैं, तो प्रेम सागर के दोस्तों जो रचनाकार हैं वह हैं लल्लू लाल। अब दोस्तों मैं बताता हूं कि इन 10 क्वेश्चनों में से जो मैंने आपको बताए, इन 10 क्वेश्चनों में से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो बिल्कुल जिन्हें छोड़कर ही नहीं जाना। तो ये जो प्रेम सागर लल्लू लाल है, ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे छोड़कर आप एग्जाम देने ना जाइएगा। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है सुखलाल, सदा सुखलाल जो है ये, ये मुंशी प्रेमचंद, मुंशी सदा सुखलाल, ये सुख सागर जिनकी रचना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नासिकोपाख्यान, कौन सी नासिकोपाख्यान, ये नीचे की जितनी तीन चार रचनाएं, केतकी, ये रानी केतकी की कहानी, इंसा अल्लाह खां, ये जो रचनाएं हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। इन सभी रचनाओं में से सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है। और एक रचना ऊपर और लिखी गई है ये कामायनी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है, लेकिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है यही है। तो दोस्तों ये कामायनी रचना इसके बाद यहाँ पर एक देख सकते हैं क्वेश्चन लिखा गया है, भूषण किस काल के कवि हैं, ये वाला क्वेश्चन, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भूषण किस काल के कवि हैं बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसे भी आप तैयार करके रखिएगा। लेकिन ये उत्साह वाला तो ये तो लगभग सबको पता रहता है, लेकिन ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन और ये तीन चार जो नीचे मैंने क्वेश्चन बताए इंपॉर्टेंट हैं। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। अब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि आपको नींद से कैसे बचना है।